नमस्ते और ओम शांति आप सब श्रोताओं को, आपको फिर से स्वागत है आपके ही चैनल पर। Welcome back to your own channel. आज के इस वरदान में 203 दिन के ईश्वर वरदान में जाने से पहले हम जो नए श्रोता हैं उनके लिए स्पेशली आप जाकर के इसी चैनल पर आप जाकर के योगासन के बारे में सीख सकते हैं इस लिंक पर जाकर के। साथ ही साथ आप सोने की कला, खाने की कला, खाने में प्रोटीन्स, कार्बोहाइड्रेट्स क्या होते हैं, कौन से फैट्स अच्छे होते हैं, कौन से फैट्स अच्छे नहीं होते, क्या बीमारियाँ होती है, क्या नहीं होता, ये सब कुछ देख सकते हैं। और सोने में भी आपके जो थॉट्स होते हैं वो कैसे होने चाहिए ताकि आपकी नींद अच्छी आए, सब कुछ मेंशन किया है यहाँ पर ग्यारह वीडियोस में, जाके देखें। और अब आगे बढ़ते हैं आज के ईश्वरीय वरदान में। परमपिता परमात्मा हमें तैयार कर रहे हैं उस अंतिम दिनों के लिए जहाँ पर इस कलयुग का समापन और सतयुग का आरंभ होगा। तो कलयुग एक पुराना घर हो गया है, सतयुग एक नया घर। फाउंडेशन बिना तोड़े हुए कलयुग का एक पुराना घर जाने वाला है और सतयुग का नया घर उसी सेम फाउंडेशन पर बनने वाला है। फाउंडेशन मतलब क्या होगी? आपकी सोच ही फाउंडेशन है, आपकी पवित्रता ही फाउंडेशन है। आपके जो संकल्प चल रहे हैं वो पवित्र हैं कि अपवित्र हैं, उसके हिसाब से आप कलयुग से सतयुग में जाएँगे। अगर आप कलयुग में रहकर कलयुगी जैसे रह गए, काले रह गए, मन से सोच काली, देखने की दृष्टि काली, बोलना काला, सुनना काला रह गया अगर आपका, आप समझ रहे हैं क्या कह रहा हूं मैं, तो परमात्मा कहते हैं आप सतयुग में आप जा नहीं पाएंगे, आपको टिकट नहीं मिलेगा, पासपोर्ट नहीं मिलेगा, परमात्मा का दिया हुआ पासपोर्ट। तो परमात्मा कहते क्या है इस वरदान में, देखें आज गहराई से। परमात्मा कहते हैं तमोगुणी वायुमंडल में अपनी स्थिति एक रस। अब तामसिक तो आप जानते हैं, खाना तामसिक, लहसुन प्याज, नॉनवेज खाना, मीट मछली खाना, अंडा खाना, ये सब सब कुछ तामसिक खाने में आता है, जो कि हमें दुखी बनाता है, हमें अंदर से बहुत ही पापी बनाता है, क्रोधी अहंकारी बनाता है और साथ ही साथ हमारी सेहत को भी खराब करता है ये तामसिक खाना। तो परमात्मा कहते हैं वो तो तामसिक खाने की बात होगी, लेकिन सोच भी तो तामसिक हो सकती है। किसी की सोच किसी के प्रति घृणा की हो, नफरत की हो, अहंकार की हो, ईर्ष्या की हो, तो ये सारी सोच, अहंकार, क्रोध आ रहा हो, काम वासना हो, गंदी दृष्टि से देख रहा किसी को, स्त्री को गंदी दृष्टि से देख रहा, ये भी तामसिकता हो गई। परमात्मा कहते हैं ये तामसिक सोच हो गई, खान पान तो अलग बात है। तो तमोगुणी, आप समझ रहे हो क्या कह रहे हैं परमात्मा, तमोगुणी वायुमंडल, आज का दुनिया का वायुमंडल कैसा है, दुनिया के लोग की सोच कैसी है, दुनिया के लोग खाते पीते कैसे हैं, तो वायुमंडल आप जानते हैं कैसा हो चुका है। और कोरोना वायरस आने के बाद में तो आप जानती हैं लोगों की हालत क्या हो चुकी है। तो घर घर में अशांति, घर घर में धन की धन की प्रॉब्लम, घर घर में लड़ाई झगड़े, ये सारी चीजें तामसिकता को ही दर्शाते हैं। तो तमोगुणी वायुमंडल में अपनी स्थिति एक रस, ऐसी सिचुएशन में एक रस रहना, मेरे को कोई मूड स्विंग ना हो, किसी के कहने से मुझे मूड ऑफ ना हो, कोई कुछ मेरा लूट के ले जाए, कुछ ले जाए, मेरे से छीन ले, कुछ प्रॉब्लम ना हो मुझे, मैं शांत रहूं, सुखी रहूं और तब जाकर के मैं अच्छे निर्णय ले पाऊं। ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है।
अचल अडोल, अंगद की तरह कहते हैं ना कि उसका पैर नहीं हिला पाते थे उनका। तो आपका भी मन बुद्धि आपकी इतनी दृढ़ हो कि कोई आपको हिला ना पाए, कोई आपको गाली कर रहा हो, कोई आपको बुरा भला कह रहा हो, लेकिन आपको कुछ असर ना पड़े उसका। ये नहीं कि आप ढीठ बन जाए और उसको आप फिर से वापस रिप्लाई करें, उसको गलत बोलें, उसके बारे में गलत फैलाएँ, वो नहीं, वो अचल अडोल नहीं, वो तो आप डोल गए, उसने कुछ कहा, आपको घायल हो गए, आपने फिर से उसको रिवेंज लेने के लिए, बदला लेने के लिए कुछ कहना शुरू कर दिया, वो गलत हो गया, वो अचल अडोल की निशानी नहीं है कि मैं उसको दिखा दूँगा, ये गलत सोच हो गई। तो परमात्मा कहते हैं अचल अडोल रख, रखने वाले मास्टर सर्वशक्तिवान भव। हमें एक वरदान देते हैं परमात्मा, हमें एक टाइटल देते हैं मास्टर सर्वशक्तिवान। तो अगर हम सुने इस चीज़ को और अपने कान में डालें और भूल जाएँ इसके बारे में, और ये ना सोचें कि मैं मास्टर सर्वशक्तिवान आत्मा हूँ, परमात्मा का बच्चा हूँ, मुझे गुण शक्तियाँ अपनानी है और मुझे प्रैक्टिस करनी है, जो भी मेरे सामने कोई भी अगर मुझे फेस करने के लिए आता है, मुझे गलत कहता है, तो ये मेरे को एक परीक्षा समझनी है और इसमें मेरे को पास होकर दिखाना है। मुझे ये नहीं कि उसको वो रिप्लाई बैक करना है या उसको मैंने वापस गाली दी उसने तो मेरे को मैंने उसको गाली दे दी, उसने भला बुरा बोला मैंने भी उसको बुरा बोल दिया कुछ, है ना। और जो अच्छे मेरे साथ में उनके साथ मैं अच्छा हूँ, जो बुरे मेरे साथ में उनके साथ में बुरा बन गया मैं। परमात्मा कैसे ऐसे ढोंगी मेरे बच्चे नहीं हैं। तो परमात्मा कहते हैं दिन प्रतिदिन परिस्थितियां अति तमोप्रधान बनी हैं, मतलब कि अभी जो सिचुएशन दिख रही है इससे भी बुरी हालत होने वाली दुनिया की, तो क्या करोगे? वायुमंडल और भी बिगड़ने वाला है, लोग त्राही त्राही करेंगे, हाय हाय करेंगे। अभी कितनी हाय हाय हो रही थी, आप देख ही रहे थे, कितना ब्लेम वर्क हो रहा था, कोई एक धर्म दूसरे को धर्म को ब्लेम कर रहा था, कोई किसी को ब्लेम कर रहा था, जात पात की प्रॉब्लम हो रही है। परमात्मा कहते हैं ये कलयुग की निशानी है, घोर कलयुग की निशानी तो और भी होने वाली है। तो ऐसे वायुमंडल में कमल पुष्प समान न्यारे रहना, ये देख रहे हो आप सब कुछ। कमल भी कहाँ रहता है? कीचड़ में रहता है। कमल के ऊपर अगर आप कीचड़ फेंको तो कीचड़ स्लिप हो जाता है उसके, क्यों? वो क्या होता है, फिसलन वाला होता है। तो आपके ऊपर अगर कोई कीचड़ फेंके तो आपके मन में चिपक ना जाए वो बात, वो स्लिप हो जाए कि भैया कह दिया कह दिया, मुझे कुछ नहीं फर्क पड़ता, मैं परमात्मा को याद करूं, मेरे को औरों के इंसान की बातों से कुछ लेने दें, बिकॉज कलयुग में सबकी हालत बहुत गंदी है, लोगों की मानसिकता बहुत अपवित्र हो चुकी है, तो उनके पास जो होगा वही तो मैं कुछ को देंगे, तो मैं क्यों लूं? कोई अगर आपको गंदी चीज देता है, आप हाथ में कीचड़ थोड़ा ना उठाओगे। तो परमात्मा कहते हैं ये नहीं कि फिर आपने उनने कीचड़ फेंका, आपने भी उठा के कीचड़ फेंका, तो हाथ तो किसका गंदा हुआ फेंकते हुए, आपका गंदा हुआ, तो वो नहीं करना है। तो कमल फूल के समान रहना है, कीचड़ को चिपका नहीं देना है अपने ऊपर, मतलब कि अपने मन बुद्धि में वो बातों को नहीं रखना है। फिर परमात्मा कहते हैं ऐसे वायुमंडल में कमल पुष्प समान न्यारे रहना, अपनी स्थिति सतो प्रधान बनाना, इसके लिए इतनी हिम्मत व शक्ति की आवश्यकता है। हिम्मत भी चाहिए और शक्ति। शक्ति तो तभी आती है जब कोई आप चीज़ बार बार प्रैक्टिस करो तो आपका मनोबल बढ़ जाता है, आपके अंदर शक्ति आती है कि कोई अरे फिर से कोई चिल्ला रहा है, कोई बड़ी बात नहीं है। पहली बार थोड़ा सा लगा, सेकंड बार किसी ने बोला तो थोड़ा सा लगा, तीसरी चौथी बार में आपको असर ही नहीं पड़ेगा। जब यह वरदान स्मृति में रहता कि मैं मास्टर सर्वशक्तिवान हूं, तो चाहे प्रकृति द्वारा पांच तत्व भी हो सकते हैं, भूकंप आ सकता है आपका, यहाँ पर लैंडस्लाइड हो सकती है, तूफान आ सकता है आपका, लेकिन आपको कोई असर नहीं पड़ रहा, आप अचल अडोल हैं। तो उस समय सर्वशक्तिमान तो चाहे प्रकृति द्वारा, चाहे लौकिक संबंध, दुनियावी अपने घर के जो संबंध होते हैं, कोई आपका सगा संबंधी आपको साथ में कोई कर सकता है, गलत कर सकता है, आपको लूट सकता है, आपके साथ में धोखा कर सकता है, लेकिन फिर भी आपको कोई असर ना पड़े। तब बाबा कहते हैं, चाहे लौकिक संबंध द्वारा, चाहे दैवी परिवार, जो दैवी परिवार है, आपके ब्रह्मा कुमार, ब्रह्मा कुमारियां हो गए, वो भी तो पुरुषार्थ कर रहे हैं, वो भी क्रोध को हटाने की कोशिश कर रहे हैं, अहंकार हटा रहे हैं, लेकिन आपस में कुछ ऊंच नीच की बात हो गई तो परिवार के साथ भी आ सकता है, अरे ये तो ब्रह्मा कुमार कुमारी हो गए फिर भी गुस्सा करते हैं, हो जाता है कभी कभी, क्योंकि वो भी पुरुषार्थ कर रहे हैं, वो भी मेहनत कर रहे हैं हटाने का, तो उनके द्वारा भी आपको परीक्षा आ सकती है। तो परमात्मा कहते हैं द्वारा दैवी परिवार द्वारा कोई भी परीक्षा आ जाए उसमें सदा एक रस अचल अडोल रहेंगे। कब? जब हम परमपिता परमात्मा के इस ज्ञान को और साथ में योग को बढ़ाते चलेंगे, मतलब मेडिटेशन को बढ़ाते चलेंगे, तो वो शक्ति बढ़ती जाएगी। अगर नहीं किया तो लास्ट के समय पे पेपर में फेल हो जाएंगे। तो ये करना कैसे है, ये ज्ञान कौन सा है, मेडिटेशन कौन सा है, इसको सीखने के लिए आप अपने ही घर के आसपास ही ब्रह्म कुमारी सेंटर को ढूंढिए, खोजिए और वहां जाकर के सेवन डेज का कोर्स फ्री निःशुल्क करिएगा। और आपका दिन आज का शुभ हो इस वरदान के साथ में। आप सुखी रहें, आप तंदुरुस्त रहें। ओम शांति।